मतुरा डंपिंग प्लांट में भी भीशन आग लगने से हरकंप मच गया आग की चपेक में आने से कूरा निस्तारन करने की कई मशीन जलकर खाक हो गई और वही प्लांट में रह रहे कर्मचारियों का सामान भी जलकर राख हो गया कई घंटे बीच जाने के बाद मौके पर दमकल विवाह की गारियां पहुँची दमकल की गारियां आग पर काबू पाने का प्रयास कर रही है लोग सभा चुनाव में भी यह डंपिंग प्लांट एक बड़ा मुद्दा रहा है इस डंपिंग प्लांट से स्थानिय लोग परेशान रहते हैं आपको बता दे कि थाना जमुना पारिला की स्थित नगला कोलू के पास बने डंपिंग प्लांट में भीश माग लग गई और पूरा आसमान ध्वे के गुबारे से धख गया आग इतनी भीशन थी कि आग की चपेट में आने से कूड़ा निस्तारल करने की कई मशीन और कर्मचारियों का सामान भी जलकर राख हो गया वही डंपिंग प्लांट के अंदर खड़ी कूड़ा लाने वाली गाड़ियों को काफी मिसकत के बाद बाहर निकला गया अन्यथा बड़ा हादसा हो सकता था डंपिंग प्लांट के आसपास रहासी इलाका है जैसे ही डंपिंग प्लांट में आग लगी और जहरीला धुआ उठने लगा तो लोगों को सांस लेने में परेशानी होने लगी घैटना की जानकारी लगते ही अपर नगर आयुक्त मौके पर पहुँचे परंतु कई घंटे बीच जाने के बावजूद भी दमकल विभाग की गाड़ियों को नहीं बुलाया गया जब स्थानी ये लोगों ने अधिकारियों की पास पहुँचकर आग बुझाने की बात की और कहा की दुए की वजए से हम लोगों को परेशानी हो रही है जहरीला धुआ उठा रहा है तब जाकर दमकल की गाड़ियों को मौके पर बुलाकर आग काबू पाने का प्रयास किया जा रहा है प्रच्छ करने का आश जादा इसला benefits भी आप जो गई आप ऊकरती हो यह काम करते हैं लगवक कित्वाना ओगा और था सब्सक्रकार कानी वह लगा के चलो ना उत्ता ही तरन रुफसार हो गया है इसको लेकर क्या मानते हो किस परिकार से अग लगी है और शेर का कुड़ा जो आता है वहां किसी में आग लगते आई थी तो आग बढ़ गई तो आग ने पूरा अपना रूप ले लिया ता जाद आग लगती है आग अब देखी रहें कि आग अज ती ठाग लगी थी उसको अब लोग कंट्रोल कर रहें कोई आज में जानी मोटर बगराब बलाई थी कोई सूचना दी थी अब फिलाल देखते हैं नहीं माम उनको सूचना दी गई है आर यह माचिन आग आग अ दूआ अजसर दूचना दी रहें आग प्टस दूआ आग अजसर वाल इूब लोगता दी ती रहें कोई सकता है